नमस्ते दोस्तों तो आज हम पढ़ेंगे वृतों से सम्बंदित शेत्रफल तो इस पार्ट में हम क्या क्या पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे कि वृत्त का परिमाप और शेत्रफल क्या होता है? हम जानेंगे कि तृज्यखन और वृत्त क्या होते हैं? हम तृज्यखन के शेत्रफल का मान लगाएंगे और तृज्यखन की संगचाप की लंबाई और वृत्त क्या शेत्रफल भी निकालेंगे आप अपनी पिछली कक्षाओं से ये भी जानते होंगे कि वृत्त की परीधी का उसके व्यास के साथ एक अच्छा अनुपात होता है जो कि πाई होता है जिसका मान करीबन 20 बटा 7 भी होता है तो परीधी हो जाएगा 2 into πाई into r और आप अपनी पिछली कक्षाओं से ये भी जानते होंगे कि वृत्त का शेत्र फल πाई into r सक्वेर होता है अब हम पढ़ेंगे एक वृत्त के तरिज्यकंड और वृत्त कंड के बारे में तो क्या होता है तरिज्यकंड? एक वृत्त्यशेत्र का वभाग जो दो तरिज्याओं और संगच चाप से गिरा हो उस वृत्त का एक त्रिज्यकंड कहलाता है उसी ओर वृत्यशेत्र का वभार जो एक जीवा और संगर्चाप के बीच में प्रतिवद हो एक वृत्यकंड कहलाता है मान लीजिए OAPB एक वृत्त का त्रिज्यकंड है और कौन AOB का अंश्यमाप थीटा है हमें यह भी पता है कि वृत्य का शेत्रफल पाई इन्टू आर्ट स्क्वेर होता है और हम एक वृत्य को केंद्र O पर 360 डिगरी का कौन बनाने वाला एक त्रिज्यकंड भी मान सकते है तो एक एक विधी का प्रयोग करते हुए हम कह सकते हैं कि अगर कौन का माप एक हो तो त्रिज्यकंड का शेत्रफल पाई इन्टू आर्ट स्क्वेर बटा 360 हो जाएगा और अगर कौन का अन्शिय माप थीटा हो तो त्रिज्यकंड का शेत्रफल पाई इन्टू आर्ट स्क्वेर बटा 360 इन्टू थीटा हो जाएगा एक एक विधी का प्रयोग करते हुए हम त्रिज्यकंड की संगत चाप की लंभाई का भी मान लगा सकते हैं जो की थीटा बटा 360 इन्टू पाई आर आएगा विधीकंड के शेत्रफल का मान लगाने के लिए हमें त्रिज्यकंड OAPB का शेत्रफल में से त्रिभुज OAB का शेत्रफल घटाना पड़ेगा जो की थीटा बटा 360 इन्टू पाई आर स्क्वेर माइनस त्रिभुज OAB का शेत्रफल होगा तो हमने इस पार्ट में क्या क्या पड़ा हमने यह सीखा कि त्रिज्य आर वाले व्रित की परिधी 2 पाई आर होती है त्रिज्य आर वाले व्रित का शेत्रफल पाई गुणा आर स्क्वेर होता है त्रिज्य आर वाले व्रित के एक त्रिज्य खंड जिसका कोण अन्शों में थीटा है के संगत चाप की लंबाई थीटा बटा तीन सो सांट गुणा टू पाई आर होती है त्रिज्य आर वाले व्रित के एक त्रिज्य खंड जिसका कोण अन्शों में थीटा है का शेत्रफल थीटा बटा तीन सो सांट गुणा पाई आर स्क्वेर होता है एक वृत्यकंड का शेत्रफल का मान संगत चित्रिजकंड का शेत्रफल में से संगत त्रिभुच का शेत्रफल घटाने से विलता है और इसी के साथ हमारा यह पार्ट समाप्त होता है धन्यवाद झाल